हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको W3001 controller का न्यू मॉडल बता रहे हैं दोस्तों। जी हाँ, साथ ही दोस्तों इस controller के बारे में पूरी जानकारी आपको विस्तार से वीडियो में दी जाएगी, जैसे कि इसका कैलिब्रेशन कैसे सेट होता है, इसकी सेटिंग कैसे होती है, इसके कनेक्शन कैसे होते हैं और ये controller कितना हेवी है, यह सभी जानकारी आपको वीडियो में दी जाएगी। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। जैसा कि आप देख रहे हो, ये W3001 controller है AC वाला। जी हाँ, इसमें डीसी भी आता है, लेकिन ये AC है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये कितना हेवी है, क्योंकि नॉर्मल जो W3001 controller आते हैं दोस्तों उसमें छोटी पावर सप्लाई होती है, लेकिन आप देख सकते हो इसमें बड़ी वाली पावर सप्लाई है, जिस कारण ये ज़्यादा दिन तक सर्विस देता है। जी हाँ दोस्तों, आप इसकी पावर सप्लाई देख सकते हो। पावर सप्लाई बड़ी होने के कारण यह ज़्यादा दिन तक सर्विस देता है दोस्तों, और ये बाकी controller से बहुत हेवी आता है। तो अभी फ़िलहाल मैं इसे बंद कर दूँ। अब बात करते हैं दोस्तों कनेक्शन की। तो आप यहाँ पे डायरेक्टली मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हो। ये इसका दोस्तों इनपुट रेड और ब्लैक, आउटपुट येलो और ब्लैक, और ये इसकी टेम्परेचर सेंसर। तो इसकी सेटिंग के बारे में जानकारी देने के लिए मैं सबसे पहले तो इसके कनेक्शन कर दूं। तो कनेक्शन आप सीख लीजिए। जो बिजली से वायर आ रही है दोस्तों, जी हाँ, जो बिजली से वायर आ रही है वो आपको रेड और ब्लैक को लगाना है। जी हाँ, ये देखिए, ये रेड और ये रेड के साथ ब्लैक को। और जो टेम्परेचर बनाने के लिए लाइट या heater का आप इस्तेमाल करोगे तो उसको कनेक्शन दोस्तों यहाँ से येलो और ब्लैक से जाएगा। जी हाँ, फिलहाल मुझे 10 मिनट ही इसको ज्वाइन करना है करके मैं इसके जो कनेक्शन है वो पूरी तरह से फिक्स नहीं कर रहा हूँ। थोड़ा सा टेप वगैरह मैं लपेट दूंगा, बट ये इस तरह से कनेक्शन है दोस्तों। जो होल्डर की आउटपुट है, जी हाँ, होल्डर की आउटपुट येलो और ब्लैक और इनपुट रेड और ब्लैक, और ये तो सेंसर की वायर है। तो अभी फ़िलहाल मैं इसे बाइंडिंग कर दूँ थोड़ा सा। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे हल्का सा बाइंडिंग कर दिया है क्योंकि मैं थोड़ी देर ही इसे सिर्फ चेक कर रहा हूँ। तो अभी फ़िलहाल हम इसे पावर दे देते हैं दोस्तों। जी हाँ, ये देखिए, ये मेरा पावर बोर्ड, और मैं इसे डायरेक्टली ऑन कर देता हूँ। ये देखिए, controller ऑन हो गया दोस्तों। अब इसमें हम आपको तीन चीज़ें समझाएंगे। सबसे पहले तो बाकी W3001 में कैलिब्रेशन होता है या नहीं होता है ये मुझे पता नहीं, बहुत सारे इसमें होता है, बहुत इसमें नहीं होता है, लेकिन हमारे W3001 में कैलिब्रेशन होता है। तो अब इसमें मैं आपको तीन चीज़ें बताऊंगा। एक तो इसका कैलिब्रेशन, जी हाँ, इसका कैलिब्रेशन कैसे सेट करते हैं। दूसरी बात, इसमें अप टेम्परेचर और डाउन टेम्परेचर किस तरह से सेट किया जाता है, ये मैं आपको जानकारी दूंगा। तो कैलिब्रेशन के लिए दोस्तों मैं सबसे पहले तो अप वाली बटन जो है फर्स्ट नंबर की उसे दबा के रख रहा हूँ। ये देखिए, कैलिब्रेशन मोड खुल चुका है। इसमें आप प्लस भी कर सकते हो, और माइनस भी कर सकते हो। अभी फ़िलहाल मैं इसका कैलिब्रेशन छेड़ूंगा नहीं, हाथ हटा दूंगा, जो भी सेट किया है वो अपने आप सेट हो जाता है। जी हाँ, दूसरी बात करते हैं दोस्तों, इसमें टेम्परेचर सेट करनी है तो अप वाली जो बटन है उसमें डाउन टेम्परेचर सेट होगा और डाउन वाली जो बटन है, जी हाँ, इसको दो ही switch है, डाउन वाली बटन में अप टेम्परेचर सेट होगा और अप वाली बटन में डाउन टेम्परेचर सेट होगा। तो अगर मैं डाउन वाली बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखता हूँ तो ये देखिए सेटिंग खुल गया। अब इसमें दोस्तों मैं अप टेम्परेचर सेट करूँगा Incubator के लिए 37.7। जी हाँ, 37.7 मैंने अप टेम्परेचर सेट कर दिया। अब मुझे डाउन टेम्परेचर सेट करना है दोस्तों। डाउन टेम्परेचर अप वाली बटन में सेट होता है, बट यह ज़्यादातर लोगों को मुश्किल जाती है। तो इसके लिए आप साइड वाले बटन को एक बार प्रेस कर दीजिए और फिर अप वाली बटन को लॉन्ग प्रेस कीजिए। तो ये देखिए इसमें 25 बता रहा है, मैं इसको अप वाली बटन से डाउन वाली बटन से पीछे ले लूँ 37.3। जी हाँ, 37.3 मैंने डाउन सेट किया और अप सेट किया दोस्तों 37.7। ये हो गया दोस्तों Incubator temperature. अभी फ़िलहाल आप देख सकते हो इंडिकेटर ऑन है, इसका मतलब इसका आउटपुट चल रहा है। तो इसके आउटपुट में मैं लाइट लगा दूँ। लाइट लगाने से थोड़ा वीडियो का क्वालिटी ख़राब हो जाता है दोस्तों। ये हमारी लाइट भी थोड़ी गई हुई है शायद। ये देखिए, अभी ये मैं टेम्परेचर सेंसर को इसके पास लेके चलूँ लाइट के पास, तो आप देख सकते हो टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है। जैसे ही ये 37.7 हो जाएगा दोस्तों, कट आउट हो जाएगा। जी हाँ, यानी इस controller के ऊपर आप जो भी टेम्परेचर सेट करोगे वही टेम्परेचर आप जहाँ पे सेंसर रख रहे हो वहाँ पे रहेगा। फिर आप टेम्परेचर बनाने के लिए कोई भी डिवाइस का इस्तेमाल कर सकते हो। ये एकदम इजी controller है दोस्तों, जिसकी मदद से आप अपने Incubator के अंदर अंडों में से चूज़े बना सकते हो। अगर आपको इसे परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे और अभी वीडियो में दिए हुए नंबर पे आप सुबह 11 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक कभी भी कॉल कर सकते हो। हम ऑल इंडिया होम डिलीवरी करवाते हैं और अभी इसका जो प्राइस है मात्र 650 रुपये दोस्तों। अगर आपको भी temperature controller परचेस करना है तो आप हमें कॉल करके इसे ऑल इंडिया मंगा सकते हो। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।